आज की कक्षा में हम पर प्रश्नावली एक दशमलव चार के प्रश्नों को हल करेंगे। हमारा पहला प्रश्न है, संख्या रेखा पर दो बटे नौ, पाँच बटे नौ, माइनस एक बटे नौ, माइनस तीन बटे नौ, माइनस पाँच बटे नौ और माइनस आठ बटे नौ को निरूपित कीजिए। तो आइए देखते हैं हम इसे कैसे हल करते हैं। प्रश्न नंबर वन। तो सबसे पहले हम स्केल की सहायता से एक रेखा खींचेंगे। बराबर बराबर दूरी पर हम इसमें बिंदु लगा दे रहे हैं। बीच के किसी बिंदु पर को हम शून्य से निरूपित करते हैं। हम यहाँ देख रहे हैं दो बटे नौ, पाँच बटे नौ जो धनात्मक संख्याएँ हैं, ये संख्याएँ उचित भिन्न है और ये एक से कम है। तो हम ज़ीरो, इसका अर्थ यह है कि एक से कम रहेंगी और ये ज़ीरो से एक के बीच होंगी। ये आ, हमने एक का एक लिख दिया, इस बिंदु को एक से निरूपित किया। तो और ज़ीरो से एक के बीच को, बीच की जो दूरी है इसे हम नौ भागों में बांटेंगे, क्योंकि यहाँ हर में नौ है। चूँकि यहाँ हर में नौ है इसलिए हम नौ नौ भागों में बांट रहे हैं। तो अब हम बिंदुओं को निरूपित करेंगे। हमारा पहला बिंदु होगा एक बटा नौ, चूँकि नौ भागों में हमने बांटा है। ये दो बटा नौ, ये तीन बटा नौ, ये चार बटा नौ, ये पाँच बटा नौ, ये छह बटा नौ, ये सात बटा नौ, ये आठ बटा नौ और ये नौ बटा नौ, अर्थात एक। अब ठीक इसी तरह से हम शून्य के बाईं ओर माइनस एक आ, हम निरूपित करेंगे आ, बिंदु को। यह बिंदु हमारा माइनस वन है। अब हम शून्य से माइनस वन के बीच की जो दूरी है इसे हम नौ भागों में बांट देंगे। ये हमने नौ भागों में बांट दिया है। नौ भागों में क्यों बांटा है? क्योंकि ये जो बिंदु हमें निरूपित करने हैं इनके हर में नौ है।
तो ज़ीरो से ठीक बाईं ओर हमारा जो पहला बिंदु होगा, यह होगा माइनस वन बाई नाइन। ये माइनस दो बटे नौ, ये माइनस तीन बटे नौ, ये माइनस चार बटे नौ, ये माइनस पाँच बटे नौ, ये माइनस छः बटे नौ, माइनस सात बटे नौ, माइनस आठ बटे नौ, और ये वाला हो जाएगा माइनस नौ बटे नौ, अर्थात माइनस वन। तो हमें जो बिंदु अंकित करने थे या निरूपित करने थे, वो था दो बटे नौ और पाँच बटे नौ ये दाहिनी ओर धनात्मक में। तो बाकी जो बिंदु हमने लिखा है, इसे अब हम डिलीट कर देते हैं। ये हमने डिलीट कर दिया। ये पाँच बटे नौ को हम छोड़ दे रहे हैं। बाईं ओर भी हम ऐसा करेंगे, हमें माइनस एक बटे नौ निरूपित करना था, माइनस दो बटे नौ तो करना नहीं है, इसलिए हम हटा देते हैं यहाँ से। माइनस तीन बटे नौ को भी छोड़ दे रहे हैं, क्योंकि ये इंगित करना था हमें, निरूपित करना था। माइनस पाँच बटे नौ भी निरूपित करना था तो उसे हम छोड़ दे रहे हैं। ये हमारा संख्या रेखा पर जो दी गई बिंदु थी वो निरूपित हो गई है। अब आइए प्रश्न नंबर दो को देखते हैं। यहाँ पहले से हमें दी हुई है एक संख्या रेखा और कुछ बिंदु यहाँ इंगित किया हुआ है, निरूपित किया हुआ है, और कुछ बिंदु में अभी हमारा परिमेय संख्या नहीं लिखा हुआ है, तो उसे ही बताना है। यहाँ बिंदु है A B C D E. तो हम यहाँ देखते हैं, हमारा पहला था शून्य यहाँ दिया हुआ है, इसके बाद एक बटा पांच, ये दो बटा पांच, ये तीन बटा पांच, तो ये जगह पर क्या हो जाएगा, चार बटा पांच, ये हो जाएगा ए, ए बिंदु हमारा हो जाएगा। बी हो जाएगा ठीक इसी तरह से पांच बटा पांच, ये तो दिया हुआ है छह बटे पांच, सात बटे पांच, तो सी हमारा हो जाएगा आठ बटा पांच। इसके बाद है नौ बटा पांच और डी हमारा यहां पहले से लिखा हुआ है दस बटे पांच, इसके बाद वाला बिंदु ग्यारह बटे पांच, तो इसके बाद ई है, ये हमारा हो जाएगा बारह बटे पांच। तो प्रश्न नंबर दो में हम देख रहे हैं, प्रश्न नंबर दो में हमारा ए बिंदु हो गया, ए बिंदु बराबर चार बटे पांच, बी बिंदु बराबर पांच बटे पांच, सी बिंदु बराबर आठ बटे पांच और डी बिंदु बराबर ये पहले से वहां है दिया हुआ दस बटे पांच, ई बिंदु बराबर ये है बारह बटे पांच। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित संख्याओं को रेखा, संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। A B C D E पांच प्रश्न है, मैं किसी एक को हल करूंगा। आ, मैं लेता हूं डी नंबर। स्केल की सहायता से सबसे पहले मैं एक रेखा खींच रहा हूं। प्रश्न संख्या डी का पांच बटा तीन, ये पांच बटा तीन, इसका अर्थ है एक पूर्णांक दो बटा तीन, इसे हमें संख्या रेखा पर निरूपित करना है। तो हमने इस बिंदु को शून्य से निरूपित किया, यहां एक, इसके बाद ये दो। यहां हम देख रहे हैं निश्चित रूप से ये जो संख्या है ये एक से बड़ी और दो से छोटी है, यानी एक और दो के बीच है। तो एक और दो के बीच की जो दूरी है इसे हम तीन भाग बराबर भागों में बांट दे रहे हैं, एक भाग, दो भाग, तीन भाग। तो ये जो पहला भाग होगा, एक के बाद वाला जो पहला बिंदु है, इसे हम निरूपित करेंगे एक पूर्णांक एक बटा तीन से, अर्थात ये हो जाएगा चार बटा तीन, और ये हो जाएगा हमारा एक पूर्णांक दो बटा तीन, अर्थात पांच बटा तीन। तो यही बिंदु, यही इसी संख्या को हमें निरूपित करना था संख्या रेखा पर।
तो इसे हम रहने दे रहे हैं और जो यहाँ पर हमने समझाने के लिए दिया था इसे डिलीट कर दे रहे हैं। तो ये हमारा संख्या रेखा पर पाँच बटा तीन निरूपित हो गया। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित संख्याओं को रे, संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। यहाँ दो प्रश्न है, मैं ए नंबर को ले रहा हूं, चार बटा तीन और माइनस दो बटे तीन। हम लोग एक संख्या रेखा ड्रॉ कर लेंगे, खींच लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे कि पहली संख्या हम देख रहे हैं चार बटे तीन, तो ये चार बटे तीन को हम इस तरह से लिख सकते हैं एक पूर्णांक एक बटे तीन। इसे ही हमें संख्या रेखा पर निरूपित करना है। तो यह संख्या एक से बड़ी और दो से छोटी है, अर्थात एक और दो के बीच में है, कहीं पर है। तो आ, ये हमारा एक हो गया और ये दो। तो इस एक और दो को चूंकि यहां पर हर में तीन है इसलिए तीन बराबर भागों में बांट रहे हैं, एक भाग, दो भाग, तीन भाग। तो ये जो पहली पहली बिंदु है यही हमारी होगी एक पूर्णांक एक बटा तीन, अर्थात चार बटा तीन। एक के बाद फिर एक एक तिहाई भाग हमने लिया तो ये हो गया एक पूर्णांक एक बटा तीन। अब बाईं ओर आते हैं तो ये हमारा माइनस वन है, इसे हमने तीन बराबर शून्य से माइनस एक के बीच की दूरी को तीन बराबर भागों में बांट दिया, एक, दो और तीन। तो ये जो शून्य से पहली बाईं ओर पहली बिंदु है ये हमारी हो जाएगी माइनस एक बटा तीन और दूसरी हो जाएगी माइनस दो बटा तीन। तो ये हमें इंगित या निरूपित सिर्फ माइनस दो बटे तीन करना था, इसलिए हम इस वाले को हटा दे रहे हैं। तो ये हमारा संख्या रेखा पर चार बटे तीन और माइनस दो बटे तीन निरूपित होगी। प्रश्न संख्या पांच, ऐसी पांच परिमेय संख्याएं लिखिए जो ए नंबर माइनस दो से छोटी हो, बी नंबर माइनस दो से बड़ी हो। तो माइनस दो से छोटी और माइनस दो से बड़ी कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती हैं? निश्चित रूप से असंख्य।
तो उन असंख्य परिमेय संख्याओं से में से हमें सिर्फ पांच परिमेय संख्याएं लिखनी है। तो मैं ए वाला को आ, हल कर रहा हूं, माइनस दो से छोटी पांच परिमेय संख्याओं को लिखना है। तो ये हो गया माइनस दो, इससे छोटी कौन होंगी? बहुत सारी हैं, लेकिन हम मैं लिख रहा हूं इसे माइनस तीन। अब इससे भी छोटी कौन सी होंगी? माइनस चार, और इससे छोटी माइनस पांच, और माइनस पांच, इससे छोटी माइनस छह, और इससे छोटी माइनस सात। तो इस तरह से हम देख रहे हैं पांच परिमेय संख्याएं हमने लिख दी, माइनस दो से छोटी, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पांच, माइनस छह, माइनस सात। तो इसे हम शब्दों में भी लिख सकते हैं, माइनस दो से छोटी पांच परिमेय संख्याएं। ये हो गई माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पांच, माइनस छ और ये माइनस सात। अब प्रश्न नंबर छह देखते हैं। इनके मध्य तीन परिमेय संख्या संख्याएं ज्ञात कीजिए। ए नंबर है माइनस एक और शून्य, बी नंबर है माइनस तीन और एक। तो बी नंबर को हम हल करते हैं। माइनस तीन और एक के बीच आ, तीन परिमेय संख्याएं लिखनी है। तो माइनस तीन से बड़ी एक परिमेय संख्या निश्चित रूप से माइनस दो है, इससे जो बड़ी है माइनस एक है, इससे बड़ी है शून्य और इससे बड़ी एक। ऐसे तो इन दोनों के बीच असंख्य परिमेय संख्याएं हो सकती हैं, लेकिन ये तीन को हमने लिखा है। तो अब इसे शब्दों में हम लिखते हैं, माइनस तीन और एक के बीच तीन परिमेय संख्याएं ये है माइनस दो, माइनस एक और शून्य।